हेलो दोस्तों, welcome to the Tiptop classes. मैं विनय सिंह आपका एक बार फिर से अपने चैनल Tiptop Classes में दोस्तों स्वागत कर रहा हूँ। दोस्तों आज का जो सेशन है वो D.eled 1st semester के लिए है और D.eled 1st semester के लिए इंपॉर्टेंट क्लास है आपकी शिक्षण अधिगम के लिए। ठीक है, D.eled 1st semester के लिए आपकी इंपॉर्टेंट क्लास है शिक्षण अधिगम के लिए। तो दोस्तों इस वीडियो को देखने से पहले आपको मैं एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ बताना चाहता हूँ कि सीटेट का जो आपका फॉर्म, अ, चौबीस से भरा जाना है, तो मैं ये चाहता हूँ, वैसे तो आप दोस्त एलिजिबल तो नहीं होगे, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश ये करिएगा कि आप उसको एग्ज़ाम दीजिए। अगर आप उसको एग्ज़ाम देते हैं तो आपको फर्स्ट अटेम्प्ट में ही पता चल जाएगा कि कैसा पेडागॉजी पूछा जाता है और आपकी काफ़ी हद तक प्रिपरेशन भी हो जाएगी, क्योंकि उसमें सिलेबस बेस्ड कम आता है, मेंटल एबिलिटी बेस्ड पेपर आपका ज़्यादा पूछा जाता है। तो मेरा मानना ये है कि जो भी आप, अ, जो नाइनटीन बैच के स्टूडेंट हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा फॉर्म ज़रूर भरें सीटेट दो हज़ार बीस का, ठीक है, जिससे आपको कम्प्लीटली पता चल जाए कि कैसा आपका एग्ज़ाम होना है और नेक्स्ट जब आपका एग्ज़ाम आए तो उसमें आपको कोई दिक्कत ना हो। तो दोस्तों ये तो हो गई इंपॉर्टेंट बात। इसके अलावा अगर आप अभी भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को दोस्त सब-, सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने कॉन्टैक्ट में वीडियो को शेयर ज़रूर किया करिए। मैं हर बार कहता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा शेयर, जितना आप शेयर कर सको कॉन्टैक्ट में शेयर ज़रूर किया करिए और सेशन को पूरा देखा करिए। देखिए शिक्षण अधिगम में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वन लाइनर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो अपने इस वीडियो में मैं बात करूंगा। तो सबसे पहले क्वेश्चन है आपका, नियोजित शिक्षण के लाभ बताइए। नियोजित शिक्षण के लाभ क्या-क्या हैं? तो नियोजित शिक्षण के आपके तीन लाभ होते हैं, जो मेन मेन है वो मैं यहाँ पे बात करूंगा। नियोजित शिक्षण क्या है? शिक्षण उद्देश्यपूर्ण होता है। शिक्षण यहाँ पे कैसा होगा? उद्देश्यपूर्ण होगा, मतलब किसी न किसी उद्देश्य के लिए होगा। श्रम व समय की बचत होगी। श्रम व समय की बचत, यहाँ पे श्रम आपका जो होगा वो कम लगेगा और समय जो है कम से कम समय में आपका शिक्षण की प्राप्ति होगी। फिर कह रहा है अधिगम क्रमबद्ध होता है, तो अधिगम जो होगा, जो सीखने की प्रक्रिया होगी वो क्रम के अनुसार होगी, क्रमानुसार यहाँ पे काम करेगी। फिर अगला दोस्तों क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है, शिक्षक के अच्छे चयन की योग्यता पर उसके कार्य की सफलता निर्भर करती है। उक्त कथन किसका है? शिक्षक के अच्छे चयन की योग्यता पर उसके कार्य की सफलता निर्भर करती है, तो उक्त कथन किसका है? तो दोस्तों उक्त कथन जो है वो है रायबर्न का, ठीक है, वो किसका है? तो वो रायबर्न का है। फिर कह रहा है, आगे हम क्वेश्चन देख लेते हैं। यहाँ पे आपके जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आवर्त के आधार पर शिक्षण के तरीके क्या-क्या हो सकते हैं? तो यहाँ पे आवर्त के आधार पर आपके शिक्षण के तरीके पूछ रहा है। तो आवर्त के आधार पर जो शिक्षण के तरीके हैं वो निम्नवत हैं। पहला है आपका मौखिक परीक्षा, आप सभी जानते हो मौखिक परीक्षा जो हम लेते हैं, गृह कार्य और छात्रों से पाठ समझाने को कहना। छात्रों से दोस्तों क्या कहना? पाठ जो है समझाने को कहना। फिर यहाँ पे आपका दिया गया है, कक्षा में एक शिक्षक की मुस्कान कहे गए शाबाशी के शब्दों को क्या प्रभाव होता है? तो यहाँ पे क्या प्रभाव पड़ेगा? छात्र अधिगम के लिए प्रेरित होते हैं। छात्र यहाँ पे क्या होगा दोस्तों? अधिगम के लिए प्रेरित होंगे। फिर कह रहा है संप्रेषण की किस प्रकार की प्रक्रिया, यहाँ पे संप्रेषण किस प्रकार की प्रक्रिया के बारे में बात कर रहा है, तो संप्रेषण जीन पर्यंत सीखने की एक स्वाभाविक प्रक्रिया है। कैसी प्रक्रिया है? तो जीन पर्यंत सीखने की एक स्वाभाविक प्रक्रिया है। फिर कह रहा है पूर्व अनुभव से क्या अभिप्राय है, यहाँ पे जो आपका क्वेश्चन है वो यहाँ पे स्पष्ट नहीं है, तो यहाँ पे देखते हैं। फिर कह रहा है पूर्व अनुभव से क्या अभिप्राय है दोस्तों, तो यहाँ पे अभिप्राय के बारे में बात कर रहा है, तो अभिप्राय क्या है आपका यहाँ पे देखते हैं। पूर्व अनुभव से अभिप्राय व्यक्ति के पिछले विचारों, कृत्यों, ज्ञान तथा अनुभव से लगाया जाता है। पूर्व अनुभव से अभिप्राय व्यक्ति के पिछले विचारों, कृत्यों, विचारों, कृत्यों, ज्ञान तथा अनुभव से लगाया जाता है। फिर कह रहा है सुनियोजित संप्रेषण से क्या से, सुनियोजित, सुनियोजित का मतलब ही यहाँ पे आप क्या है देखिए, सुनियोजित संप्रेषण से अभिप्राय उचित प्रकार से योजना बनाकर संप्रेषण प्रक्रिया को पूर्ण करना है। उचित प्रकार से योजना बनाना मतलब जो आप क्लास में जा रहे हो अधिगम जो शिक्षण देने, तो उसकी पहले से क्या है, आप पहले से टीचर क्या करेगा, मेंटली प्रिपेयर होके जाएगा क्लास में कि कैसी योजना होनी चाहिए। क्लास में जाने से पहले जो आपको पढ़ाते हैं उसकी योजना कैसी होनी चाहिए, ये पहले से मेंटली प्रिपेयर होके जाता है, उसी को क्या कहते हैं, सुनियोजित करना। फिर कह रहा है कक्षा में प्रभावी संप्रेषण के महत्वपूर्ण बिंदु स्पष्ट कीजिए। तो कक्षागत प्रभावी संप्रेषण बिंदु है, पहला तो है विषय से क्रमबद्धता, फिर है पूर्व ज्ञान से संबंधित, थर्ड है आपका प्रजातांत्रिक। थर्ड क्या है आपका दोस्त, प्रजातांत्रिक। तो यहाँ पे इतना तो आपका कंप्लीट हो गया। फिर हम आगे देखते हैं आगे आपका क्या कहता है। फिर दोस्तों यहाँ, यहाँ पे आपके सामने जो आपका क्वेश्चन है वो क्या कह रहा है, प्रश्न प्रविधि के जन्मदाता कौन है। प्रश्न प्रविधि के, तो जो प्रश्न प्रविधि के जन्मदाता दोस्तों कौन है, वो है सुकरात। सुकरात ने प्रश्न विधि के बारे में बताया। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, विवरण से तात्पर्य क्रमानुसार वर्णन प्रक्रिया से है, उक्त कथन किस सिद्धांत का है। तो जो ये कथन है ये दोस्तों किस सिद्धांत का है, ये किसने दिया है, तो डॉक्टर रविशंकर मेनन का, डॉक्टर रविशंकर मेनन का ये जो है कथन है आपका। फिर यहाँ पे अगला क्वेश्चन है आपका, वर्णन विधि से आपका क्या अभिप्राय है। वर्णन विधि से आपका क्या अभिप्राय है, तो यहाँ पे क्या है, इस विधि में विषय वस्तु का विस्तार से वर्णन किया जाता है। इस विधि में दोस्तों क्या है, विषय वस्तु का विस्तार से वर्णन किया जाता है। इसके अंतर्गत शिक्षक को तीन बातों का विशेष ध्यान रखना चाहिए। पहला क्या है, पहला चित्र एवं मॉडलों का उचित प्रयोग, सेकंड है आपका भ्रमण, और थर्ड जो है आपका कार्य को करके प्रयोग द्वारा, कार्य को, कार्य मतलब जो भी है वो उसको कर के प्रयोग के द्वारा यहाँ पे बताना, बताया जाना चाहिए। फिर आगे हम देखते हैं, फिर अगला क्वेश्चन आपका कह रहा है, शिक्षण के अंतर्गत वर्णन विधि में किन किन बातों को ध्यान में रखना चाहिए, कौन कौन बातों को ध्यान में रखना चाहिए। तो वर्णन विधि के अंतर्गत कौन कौन सी बातें यहाँ पे ध्यान में रखना चाहिए। एक तो हो गया आपका वर्णन विषय वस्तु पर आधारित हो, जो आपका सब्जेक्ट हो उसी से रिलेटेड क्या हो आपका वर्णन हो। सेकंड हो गया आपका भाषा शैली सरल एवं स्पष्ट होनी चाहिए। भाषा शैली जो वहाँ पे बोलने का तरीका है, जो आप क्लास में जो बच्चे को क्या कर रहे हो समझा रहे हो, तो भाषा शैली जो आप भाषा का प्रयोग करोगे वो कैसी सरल एवं स्पष्ट होनी चाहिए। थर्ड है आपका वर्णन करते समय छात्रों के बौद्धिक स्तर पर ध्यान अवश्य रखना चाहिए। बौद्धिक स्तर का मतलब क्या है कि आप ये नहीं है कि कक्षा एक के स्टूडेंट से आप कक्षा चार के जो है क्वेश्चन पूछ रहे हैं, तो मतलब होना ये चाहिए कि जो बौद्धिक स्तर है उनका उसी के अकॉर्डिंग आपको जो है जवाब और सवाल करने चाहिए। ठीक है, फिर अगले हम आगे बढ़ते हैं। अगला हमारा क्वेश्चन यहाँ पे क्या कह रहा है, व्याख्यान विधि के कोई दो लाभ बताइए। यहाँ पे व्याख्यान विधि के दो लाभों के बारे में बात कर रहा है, तो व्याख्यान विधि के जो लाभ हैं वो क्या हैं देखते हैं। तो व्याख्यान विधि के दो लाभ, पहला तो हो गया आपका स्वाध्याय की भावना का विकास। ठीक है, स्वाध्याय की भावना का विकास। सेकंड हो गया क्या, इस विधि से बालक को पाठ के हर पहलू का ज्ञान प्राप्त होता है। इस विधि के बालक को क्या है, पाठ के हर पहलू का ज्ञान प्राप्त होता है। नेक्स्ट आपका सेशन है, क्वेश्चन है, शिक्षण में स्पष्टीकरण विधि को कोई दो लाभ लिखिए। तो शिक्षण में स्पष्टीकरण के दो लाभ यहाँ पे बताने हैं। फर्स्ट तो हो गया क्रमबद्धता तथा तार्किकता। फर्स्ट क्या है आपका, क्रमबद्धता तथा तार्किकता। सेकंड हो गया आपका प्रत्येक पहलू तथा बिंदु का ज्ञान। सेकंड आपका क्या है, प्रत्येक पहलू तथा बिंदु का ज्ञान। फिर अगला क्वेश्चन है, छात्र समूह में कार्य करके ही वास्तविक रूप में सीखते हैं, या जो कथन है यह किसका है, तो यह कथन यहाँ पे आपको बताना है। तो यहाँ पे समूह चर्चा के बारे में बात कर रहा है। समूह चर्चा में क्या होता है कि जो इसके बिंदु हैं वो क्या है, निम्न यहाँ पे बताए गए हैं। पहला है चर्चा का विषय स्पष्ट होना चाहिए। जो आप समूह चर्चा का चर्चा कर रहे हैं उसका जो विषय है वो दोस्तों क्या होना चाहिए, स्पष्ट होना चाहिए। फिर कह रहा है समूहों का विभाजन छोटी-छोटी इकाई में होना चाहिए। जो समूहों का विभाजन आप करते हैं वो छोटी-छोटी इकाई में करेंगे। फिर कह रहा है एक ही भाषा का प्रयोग की जाना चाहिए, जो एक ही भाषा है उसी का प्रयोग किया जाना चाहिए। फोर्थ आपका पॉइंट है चर्चा के अंत में प्रश्न पूछकर मूल्यांकन किया जाना चाहिए। मतलब चर्चा के अंत में आप क्या करोगे, प्रश्न पूछकर उसका क्या करोगे, मूल्यांकन करोगे। फिर नेक्स्ट है रुचिपूर्ण शिक्षण की कोई तीन विशेषताएं लिखिए। तो रुचिपूर्ण शिक्षण की जो इसकी तीन विशेषताएं हैं वो यहाँ पे दी गई हैं, देखते हैं कौन-कौन सी हैं। यहाँ पे कह रहा है रुचिपूर्ण शिक्षण की जो विशेषताएं हैं वो हैं आपकी, कर के सीखने की विधि का रुचिपूर्ण तरीका अपनाना, कर के सीखने की विधि का रुचिपूर्ण क्या करना, तरीका अपनाना। सेकंड है आपका आनंददायक शिक्षण पद्धति अपनाना। सेकंड क्या है, आनंददायक शिक्षण पद्धति अपनाना। थर्ड है बालक में अंतर्निहित शक्तियों का सर्वांगीण विकास करना। थर्ड आपका क्या है, बालक में अंतर्निहित शक्तियों का सर्वांगीण विकास करना। फिर सेवनटीन क्वेश्चन यहाँ पे आपका है, अपेक्षित अधिगम स्तर का निर्धारण क्यों किया जाता है। तो अपेक्षित स्तर के उद्देश्य क्या है यहाँ पे देखते हैं, विविध छात्रों के उपलब्ध स्तर की विषमताओं को दूर करना। ठीक है, जो इसके उद्देश्य है वो क्या है, विविध छात्रों के उपलब्ध स्तर की विषमताओं को दूर करना, छात्रों में समान शैक्षिक गुणवत्ता की प्राप्ति सुनिश्चित करना, और थर्ड है आपका शिक्षकों को शिक्षण अधिगम की उपयुक्त विधि के चयन में सहायता करना। ये क्या है, ये इसके तीन पॉइंट आपको आपके सामने स्पष्ट की दिए गए हैं। फिर आगे हम बात करते हैं, फिर कह रहा है कौन से शिक्षण सामग्री उत्तम हो सकती है। यहाँ पे कौन सी जो शिक्षण सामग्री है वो क्या है, उत्तम हो सकती है। तो यहाँ पे पॉइंट दिए गए हैं, जो विषय वस्तु को अच्छी तरह समझती हो। सेकंड पॉइंट है जो आसानी से उपलब्ध हो, जो आसानी से क्या हो, उपलब्ध हो। थर्ड है जो निर्मित की जा सकती हो, जिसे क्या है, जिसका निर्माण किया जा सकता हो। फोर्थ क्या है, कक्षा के सभी छात्रों को प्रेरित करने के लिए, कक्षा के सभी छात्रों को क्या किया जाएगा, प्रेरित करने के लिए, प्रेरित करने के लिए हो। फिर आगे अगला क्वेश्चन हम यहाँ पे देखते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन है, कक्षा शिक्षण को रुचिपूर्ण बनाने के लिए शिक्षक को किसके प्रयोग में दक्ष होना चाहिए। शिक्षक को क्या है, किसके प्रयोग में दक्ष होना चाहिए। तो यहाँ पे आपका कुछ आंसर दिया गया है, अध्यापक द्वारा शिक्षक के अनेक उद्देश्यों की प्राप्ति हेतु ऐसी अधिगम प्रणाली जो आकार, प्रकार, रंग एवं कालात्मक पूर्ण हो प्रयोग करनी चाहिए और ऐसी सामग्री में निम्न को सम्मिलित करते हैं। पहला है, पहला पॉइंट दिया गया है जो एक से अधिक विषयों में प्रयोग हो सके। जो क्या है दोस्तों, यहाँ पे एक से अधिक विषय प्रयोग, एक से अधिक प्रयोग हो सके। फिर अगला है आपका सेकंड पॉइंट यहाँ पे है जो एक से अधिक कक्षाओं में प्रयोग हो सके। ठीक है, सेकंड आपका क्या कह रहा है, जो एक से अधिक कक्षाओं में प्रयोग हो सके। थर्ड कह रहा है जो विषयवार पाठ के अनुरूप हो, जो क्या है, विषयवार पाठ के अनुरूप हो। फिर यहाँ पे बीसवां क्वेश्चन आपका है, अपेक्षित अधिगम स्तर का क्या लक्ष्य होना चाहिए। यहाँ पे अपेक्षित अधिगम स्तर का क्या लक्ष्य होना चाहिए, तो छात्रों को कुशलतम पारंगतता के स्तर तक ले जाना ही अपेक्षित अधिगम स्तर का लक्ष्य होना चाहिए। अधिक अपेक्षित अधिगम क्या है, छात्रों को कुशलता पार के स्तर तक ले जाना ही क्या है, अपेक्षित अधिगम स्तर है। फिर नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन आपका है स्क्रीन पे, पुनर्बलन सिद्धांत करने का कार्य किसका है। तो पुनर्बलन, तो विद्यालय में पुनर्बलन प्रदान करने का कार्य जो शिक्षक का होता है। पुनर्बलन कौन करेगा दोस्तों यहाँ पे, तो शिक्षक करता है।
फिर कह रहा है निरीक्षण विधि का शिक्षण में क्या महत्व है? तो यह मनोगानी मनोवैज्ञानिक प्रविधि है जिसके प्रयोग से छात्रों की ज्ञानेंद्रियों को विकास होता है। इसके प्रयोग से क्या होगा दोस्तों? छात्रों की ज्ञानेंद्रियों का विकास होगा। फिर यहाँ पे अगला आपका क्वेश्चन है, शिक्षण सामग्री के रख रखाव में क्या ध्यान रखना चाहिए? तो यहाँ पे शिक्षण सामग्री के रख रखाव में क्या ध्यान रखना चाहिए, ये यहाँ पे पूछा गया है। फिर आपका यहाँ पे भी इसका आंसर ये है कि शिक्षण सामग्री को ऐसे स्थान पर रखना चाहिए जहाँ नमी तथा दीमक ना हो। शिक्षण सामग्री से अर्थ आप समझ रहे होंगे जो आपकी पाठ्य पुस्तक वगैरह चीज़ें होती हैं उनसे रिलेटेड है, जहाँ नमी तथा दीमक ना हो, कीड़ों आदि से बचाव की व्यवस्था होनी चाहिए तथा अच्छी गुणवत्ता वाली वस्तुओं का प्रयोग करना चाहिए जिससे वह अधिक समय तक सुरक्षित रखी जा सकें। फिर कह रहा है शिक्षण कौशल से क्या अभिप्राय है? तो यहाँ पे कह रहा है शिक्षण कौशल से क्या अभिप्राय है? तो यहाँ पे शिक्षण कौशल से अभिप्राय के बारे में हम देखेंगे, ये आपका लॉन्ग में क्वेश्चन आ जाता है और एग्जाम में पूछा भी गया है। तो दोस्तों यहाँ क्या है, शिक्षण शिक्षा के अंतर्गत शिक्षक जो है शिक्षण सिद्धांतों के साथ साथ शिक्षण व्यवहारिक कौशलों का विशेष महत्व है। यदि शिक्षक आधारभूत शिक्षण कला निपुण नहीं होते हैं तो छात्रों का उचित मार्गदर्शन करने और उनमें वांछित परिवर्तन लाने में सफल नहीं हो सकता। शिक्षक को क्या करना चाहिए? शिक्षक को निपुण होने के लिए शिक्षण क्रिया के समय शिक्षण द्वारा प्रतिपादित व्यवहारों की जानकारी करके उनका अभ्यास कराना चाहिए। तो इस प्रकार व्यवहारों को शिक्षण कहते हैं, शिक्षण कौशल कहते हैं। फिर नेक्स्ट आपका क्वेश्चन क्या है, यहाँ पे देखते हैं। नेक्स्ट है आपका सूक्ष्म शिक्षण से क्या तात्पर्य है। यहाँ पे सूक्ष्म शिक्षण की बात कर रहा है तो सूक्ष्म शिक्षण एलन के अनुसार सूक्ष्म शिक्षण से अभिप्राय शिक्षण प्रक्रिया के उस सरलीकृत लघु रूप से है जिसे थोड़े समय, थोड़े छात्रों वाले कक्षा के सामने अल्प समय में क्या किया जाना चाहिए, अल्प समय में संपन्न किया ना जाना चाहिए, संपन्न किया जाता है। फिर दोस्तों इसके हम आगे फिर सेशन की बात करते हैं। तो दोस्तों अगला क्वेश्चन आपका क्या है, शिक्षण के दो उद्देश्य यहाँ पे पूछ रहा है। यहाँ पे क्या है, शिक्षण के दो उद्देश्य बताइए। तो पहला क्या हो गया आपका, मानसिक क्षमता का विकास। पहला दोस्तों क्या है आपका, मानसिक क्षमता का विकास। सेकंड क्या है, क्रियाशीलता का विकास। यहाँ पे दो उद्देश्य क्या हो गए आपके, एक तो मानसिक क्षमता का विकास हो गया, सेकंड आपका हो गया क्रियाशीलता का विकास। फिर नेक्स्ट आपका क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है वैयक्तिक संप्रेषण के दो लाभ बताइए। वैयक्तिक संप्रेषण के दो लाभ पूछ रहा है। तो एक तो हो गया आपका ज्ञान की प्राप्ति, फिर कह रहा है सही भाषा तथा सही उच्चारण। पहला आपका क्या है, ज्ञान की प्राप्ति, फिर है सही भाषा तथा सही उच्चारण। फिर है शिक्षण के दो प्रमुख शिक्षण सूत्रों का उल्लेख कीजिए। तो जो दो प्रमुख शिक्षण के सूत्र वो कौन-कौन से हैं, पहला तो हो गया आपका सरल से जटिल की ओर, सेकंड हो गया आपका ज्ञात से अज्ञात की ओर। ये दो क्या हैं आपके जो है शिक्षण के प्रमुख सूत्र हैं। फिर दोस्तों आगे हम बात करते हैं।
यहाँ पे अन्वेषण विधि का, का अर्थ स्पष्ट कीजिए। अगला क्वेश्चन जो है आपका वो कह रहा है अन्वेषण विधि का अर्थ स्पष्ट कीजिए। अन्वेषण विधि होता क्या है? तो अन्वेषण विधि का तात्पर्य शिक्षा की उस विधि से है जिसमें बालकों की खोज करने वाले की स्थिति में रखकर बिना किसी विशेष निर्देशन के उन्हें स्वयं खोज या नवीन ज्ञान अर्जित करने का अवसर दिया जाता है। एक वर्ड में हम क्या कह सकते हैं, अन्वेषण का मतलब क्या होता है, खोज करना। तो ऐसे बालक जिनको हम क्या कहते हैं कि बिना किसी निर्देश के द्वारा जो स्वतः से स्वयं से क्या करते हैं, खोज या नवीन ज्ञान अर्जित करते हैं, खोज या नवीन ज्ञान दोस्तों अर्जित करेंगे, उन्हीं को हम क्या कहेंगे, उसी को हम अन्वेषण कहते हैं। फिर अगला क्वेश्चन हमारा यहाँ पे स्क्रीन पे है, हम देख सकते हैं विज्ञान शिक्षण में सर्वाधिक उपयोग शिक्षण विधि कौन सी है, कौन सी ऐसी विधि है जो विज्ञान शिक्षण में सर्वाधिक उपयोग की जाती है। तो ये क्वेश्चन बहुत ही आसान है, सभी जानते हो। हम सर्वाधिक क्या करते हैं साइंस में, प्रयोग प्रदर्शन। तो प्रयोग प्रदर्शन अनुसंधान विधि जो है ये क्या है, बालक को करके सीखता है, क्योंकि बालक यह क्या है, करके सीखता है। फिर अगला क्वेश्चन है आपका, रुचिपूर्ण शिक्षण का प्रमुख सिद्धांत उद्देश्य क्या है। तो रुचिपूर्ण शिक्षण के जो प्रमुख उद्देश्य है वो निम्नलिखित हैं, सीखने सिखाने का बल। सेकंड क्या है, सिखा सीखने की आनंदमयी, सीखने को क्या करना, आनंदमय बनाना, ठीक है। फिर अगला क्या है, बालक के व्यक्तित्व का विकास। फिर फोर्थ पॉइंट है आपका, ह्रास एवं अवरोध को रोकना, ह्रास एवं क्या करना, अवरोध को रोकना। फिर आगे हम यहाँ पे कह रहा है पाठ प्रस्तावना कौशल का क्या उद्देश्य है। पाठ प्रस्तावना कौशल का यहाँ पे उद्देश्य की बात कर रहा है, तो उद्देश्य दोस्तों इसका क्या होता है, जो कुछ विद्यार्थी जानते और समझते हैं उसी के माध्यम से नई बात अर्थात पढ़ाई जाने वाली विषय वस्तु को क्या करना, उसके साथ जोड़ देना, प्रस्तावना का क्या है, प्रमुख उद्देश्य है। फिर यहाँ पे कह रहा है निरीक्षण विधि का शिक्षण में क्या महत्व है। निरीक्षण विधि, यहाँ पे निरीक्षण विधि के बारे में दोस्तों बात कर रहा है, तो हम निरीक्षण विधि के बारे में तो इसका आंसर यहाँ पे देखते हैं, आंसर क्या होगा। आंसर है इसका, यह मनोवैज्ञानिक प्रविधि है, ठीक है, यह मनोवैज्ञानिक प्रविधि है। इसके प्रयोग से छात्रों की ज्ञानेंद्रियों का विकास होता है। इसके प्रयोग से क्या होगा दोस्तों, तो छात्रों की ज्ञानेंद्रियों का विकास होगा। फिर नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है स्क्रीन पे, बहुउद्देशीय शिक्षण अधिगम सामग्री किसे कहते हैं। बहुउद्देशीय शिक्षण सामग्री की यहाँ पे बात कर रहा है, तो ऐसी शिक्षण सामग्री जो उनके उद्देश्यों की पूर्ति करती है बहुउद्देशीय सामग्री कहलाती है। ऐसी शिक्षण सामग्री जो उनके उद्देश्यों की पूर्ति करती है बहुउद्देशीय सामग्री कहलाती है। जैसे चार्ट, ग्राफ, मानचित्र आदि। कक्षा में अनेक प्रयोगों से छात्रों को रंग भरने, काला बन, जो कला बनाने एवं आकार आदि का क्या करना है, ज्ञान होता है। फिर नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, संप्रेषण के प्रमुख घटकों का नामोल्लेख कीजिए। यहाँ पे संप्रेषण के बारे में पूछ रहा है कि कौन-कौन से इसके घटक होते हैं।
तो यहाँ पे घटक की बात करेंगे, 2015 में क्वेश्चन भी आपका पूछा गया है। तो दोस्तों संप्रेषण के जो प्रमुख घटक होते हैं वो कौन सा होता है? प्रेषक होता है, संदेश होता है और ग्राही होता है। एक हम और कह सकते हैं क्या होगा संप्रेषण के तीन घटक, एक तो प्रेषक होगा, ठीक है, संदेश होगा और ग्राही होगा, ठीक है। तो जैसे संदेश का क्या होगा, संदेश जो दिया जाता है, और ग्राही का मतलब जो ग्रहण करता है, प्रेषक क्या होता है, जो संदेश देता है, ठीक। फिर कह रहा है शिक्षक में अभिप्रेरणा का सिद्धांत से क्या आशय। अब प्रेरणा का सिद्धांत के बारे में यहाँ पे बात कर रहा है। तो बी डी भाटिया के अनुसार प्रेरणा बालक में रुचि उत्पन्न करती है। प्रेरणा दोस्तों यहाँ पे क्या होगी, बालक में रुचि उत्पन्न करेगी, और वह एक बार किसी विषय में रुचि लेना लगभग है तो वह उसे ध्यानपूर्वक पढ़ता है, याद करता है, वह उसमें ध्यानमग्न होकर कार्य करता है। इस प्रकार सीखने का कार्य सरल हो जाता है, चाहे वह ज्ञान कठिन हो। समझ रहे हैं? जो बी डी भाटिया ने क्या कहा, उन्होंने कहा प्रेरणा एक ऐसी चीज़ है जिसमें क्या करता है, प्रेरणा जब किसी को दी जाती है तो वह किसी कार्य को करने के लिए, वो कार्य जो है उसके लिए क्या हो जाएगा, बहुत ही आसान, और उसमें जो है उसका ध्यान मग्न होकर वो क्या है उस कार्य को करने की कोशिश करता है या प्रयास करता है। फिर यहाँ पे हम अगला क्वेश्चन देखेंगे। यहाँ पे कह रहा है उदाहरण प्रविधि की दो उपयोगिता बताइए। उदाहरण प्रविधि की दो उपयोगिता के बारे में यहाँ पे पूछ रहा है, तो यहाँ पे उदाहरण प्रविधि की उपयोगिता के बारे में हम यहाँ पे दोस्तों बात करेंगे। कह रहा है उदाहरण से पाठ्य वस्तु रोचक, बोधगम्य एवं स्पष्ट हो जाती है। उदाहरण से क्या होगी, पाठ्यवस्तु रोचक, बोधगम्य एवं स्पष्ट हो जाती है। सेकंड है उदाहरणों का प्रयोग विषय सामग्री को अधिक स्पष्ट करता है और नया ज्ञान प्रदान करता है। अधिक स्पष्ट करता है और क्या करता है, नया ज्ञान प्रदान करता है। फिर कह रहा है ज्ञात से अज्ञात की ओर शिक्षण सूत्र किस तथ्य पर आधारित है। तो बालक ने जो कुछ सीख लिया वही उसको ज्ञात है, और इसी ज्ञात या पूर्व ज्ञान के सहारे वह नया ज्ञान प्राप्त करता है। या शिक्षण सूत्र क्या होगा, इसी शिक्षण सूत्र को कहेंगे ज्ञात से अज्ञात की ओर। मतलब जो पहले उसको ज्ञात था और उसको ज्ञात से जो अज्ञात की ओर, जो नहीं ज्ञात था वो भी जो वो सीख लेता है बालक, उसी को क्या कहते हैं, ज्ञात से अज्ञात की ओर। फिर दोस्तों हम आगे चलते हैं। फिर यहाँ पे दोस्तों आपका अगला क्वेश्चन स्क्रीन पे है, दक्षता आधारित विधि के सोपान बताइए। दक्षता आधारित विधि के सोपान बताइए। तो दक्षता आधारित शिक्षण विधि के निम्न सोपान है। पहला क्या है, पूर्व तैयारी, उद्देश्य निर्धारण, सहायक सामग्री की व्यवस्था, सहायक सामग्री की क्या है व्यवस्था। थर्ड है विषय वस्तु का प्रस्तुतिकरण। फोर्थ क्या है, नियम निर्णय का समन्वयीकरण, सूचीकरण, अभ्यास। फिर क्या है, अभ्यास कार्य के मध्य की गई त्रुटियों का शुद्धिकरण। और सातवां पॉइंट है आपका, सातवां पॉइंट क्या कह रहा है, प्रयोग। तो यहाँ पे जो चालीसवां क्वेश्चन है यहाँ पे हम देखते हैं क्या कह रहा है, उपचारात्मक शिक्षण का अर्थ लिखिए। उपचारात्मक शिक्षण का यहाँ पे अर्थ बताना है आपको।
ये आपका क्वेश्चन पूछा भी गया है। तो यहाँ पे उपचारात्मक शिक्षण क्या होता है इसके बारे में पढ़ते हैं। उपचारात्मक शिक्षण का अभिप्राय उस प्रकार की प्रक्रिया से है जिसमें जिसकी व्यवस्था छात्रों की अशुद्धियों को दूर करने के लिए की जाती है। छात्रों को दुर्बलताओं को जानकर शिक्षा का ऐसा कार्यक्रम बनाया जाता है कि जिससे उसकी कठिनाई, दुर्बलताओं तथा बुरी आदतों को दूर करके सीखने के दूषित प्रभाव को नष्ट किया जाता है और सुधार किया जाता है। दोस्तों यहाँ पे उपचारात्मक शिक्षण की बात कर रहा है, तो उपचारात्मक शिक्षण ऐसे समझिएगा, उपचारात्मक शिक्षण होता क्या है। देखिए, जो हम जैसे कि कोई बालक होता है तो उसमें कुछ ना कुछ कमियां होती हैं, ठीक है, कुछ ना कुछ कमियां होंगी। मान लीजिए कि उसको हमने क्या किया, उसको जो है नंबर सिस्टम, नंबर सिस्टम क्या किया, याद, नंबर याद कराने की कोशिश, कोशिश की वन टू टेन, लेकिन वो याद नहीं कर रहा पा रहा है। तो हम पहले क्या करेंगे, उसको पढ़ाएंगे, फिर उसके बारे में उसका अवलोकन करेंगे कि कहाँ पे उसकी गलतियाँ हो रही, उन गलतियों का उपचार करेंगे और उन गलतियों के उपचार करने को ही दोस्तों क्या कहते हैं, उपचारात्मक शिक्षण कहते हैं। जो वो गलतियाँ करेगा तो उस गलतियों के उपचार को ही क्या कहेंगे, उपचारात्मक शिक्षण कहेंगे। फिर यहाँ पे अगला क्वेश्चन स्क्रीन पे है, खेल पर आधारित दो शिक्षण प्रविधियों के नाम लिखिए। तो खेल पर आधारित, तो पहले तो आपका हो ही गया खेल विधि, ठीक है, खेल विधि हो गया, किंडरगार्टन विधि हो गया, मांटेसरी विधि हो गया, प्रोजेक्ट विधि हो गया और डाल्टन विधि हो गया। ये जो आपकी विधियां हैं ये दोस्तों क्या हैं, खेल पर आधारित हैं। तो उम्मीद है दोस्तों आज का सेशन आपको बेहद पसंद आया होगा। और आपको करना क्या है, ज़्यादा से ज़्यादा आपके कांटेक्ट में जितने भी आपके फ्रेंड हैं उनको आपको शेयर करना है, ठीक है। जो भी ग्रुप से आप ऐड हैं उनको भी शेयर करिए और जैसे ही कोई नई अपडेट या आपकी कोई भी एग्ज़ाम से रिलेटेड कोई भी अपडेट मिलेगी तो हम ज़रूर आपके लिए तुरंत ही हाजिर होंगे। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।